Hi guys, welcome to Dip Electronics LAB. तो आज आपको दिखाऊंगा कि ये जो DJ light आप देख रहे होंगे आपके सामने रखा हुआ है, तो DJ light को मैंने किस तरीके से ठीक करता हूँ और इसके अंदर ज़्यादातर क्या फॉल्ट आता है, इसके ऊपर आपको पूरे डिटेल्स में प्रैक्टिकल वीडियो के साथ आपको दिखाऊंगा। और ये जो अभी आपके सामने चार DJ light रखा हुआ है, तो ये मैंने रिपेयर किया हूँ अभी अभी। तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियो बना दिया जाए ताकि आप लोगों को भी पता चले कि DJ light किस तरीके से ठीक किया जाता है। मेरे पास और भी बहुत सारे DJ light इससे यहाँ पे रखा हुआ है, वो भी सारे हम रिपेयर करेंगे। तो ये तो चार रिपेयर हो चुका है, तो इसको किस तरीके से रिपेयर किया हूँ, मतलब इसके अंदर जितने भी फॉल्ट था वो सारे के सारे सेम था, यानी कि इसका जो पावर सप्लाई है वो सारे के सारे ख़राब था और बाकी जो बोर्ड है वो सही था, लेकिन इसका जो पावर सप्लाई काम नहीं कर रहा था। और एक दो पावर सप्लाई तो यहाँ पे देख सकते हो इसका हालत कैसा हो चुका है। तो मैंने मैंने एक सोचा था कि अगर ये जो पावर सप्लाई आप देख रहे होंगे इसको अगर हम बदल देंगे, इसके जगह पे हम नया वाला पावर सप्लाई लगा देगा लगा दूंगा तो इसका जो कॉस्ट है बहुत ही ज़्यादा पड़ जाएंगे। यानी कि एक एक जो मार्केट प्राइस है इससे पावर सप्लाई का पाँच सौ रुपये से, यानी कि पाँच सौ रुपये से लगेगा अगर एक पावर सप्लाई का। तो हमने क्या किया, इसको मॉडिफाई कर दिया हूँ। किस चीज़ को लेकर इसको मॉडिफाई किया हूँ हमने, क्योंकि इसका ज़्यादातर जो हमारा ये जो छोटा वाला आप आईसी देख रहे होंगे यहाँ पे लगा हुआ है, सबसे ज़्यादा ये ख़राब होती है और उसके साथ साथ यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर लगा होता है, तो ये दोनों ही सबसे ज़्यादा ख़राब होती है। तो हमने क्या किया कि इन दोनों को हम बाहर फेंक देंगे, क्योंकि सेम नंबर का हमें मार्केट से नहीं मिलता है, तो हम इन दोनों को फेंक देंगे और इसके जगह पे हम मॉड्यूल लगा देंगे। तो मैंने सोचा कि यहाँ पे मैंने जो भी जितने भी यहाँ पे DJ light मेरे पास आया है वो सारे के सारे जो पावर सप्लाई ख़राब था, और उन दोनों पावर सप्लाई के मैंने दो तरीके का जो मॉड्यूल है वो मैंने लगाया हूँ। एक तो मतलब आधा आधा जो DJ light है उसके अंदर मैं लगाऊंगा पाँच चौबीस वाला हमारा डीजे, मतलब पाँच चौबीस वाला जो मॉड्यूल आता है। तो देखिए ये जो आप पाँच चौबीस का मॉड्यूल आप देख रहे होंगे, हम अगर इसको इसके अंदर इस्तेमाल करेंगे तो ये ज़्यादा दिन तक चलेगा, यानी कि इसका जो लाइफ है वो ज़्यादा होगा। लेकिन अगर हम इन दो वायर वाला या तीन वायर वाला जो भी मार्केट में मॉड्यूल मिलता है अगर वो लगा देंगे तो वे ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, ज़्यादा हीट होगा और ज़्यादा हीट होने से ख़राब हो जाएंगे जल्दी ही। तो हम क्या करेंगे कि इन सारे पावर सप्लाई के अंदर ये वाला जो मॉड्यूल आता है पाँच चौबीस का, थोड़ा सा इसका जो प्राइस है वो ज़्यादा है, लेकिन इसका काम बहुत दिन तक चलेगा, बहुत दिन तक मतलब चलेगा कि ख़राब नहीं होंगे जल, जल्दी। इसलिए हम पाँच चौबीस मॉड्यूल को भी, मतलब इस मॉड्यूल को भी हम आ, क्या करेंगे, मॉडिफाई करेंगे, उसके बाद ही हम लगाएंगे। क्योंकि अगर मॉडिफाई नहीं करेंगे तो ये जो हमारा प्रीसेट लगा हुआ है, क्या होता क्या होता है कि प्रीसेट ख़राब हो जाती है, थोड़ा सा भी पानी अगर मॉइस्चर आ जाती है तो उसके बाद अचानक से ज़्यादा वोल्टेज चले जाती है सर्किट के अंदर, उसके बाद सर्किट ख़राब हो जाती है। इसलिए हम इसको भी मॉडिफाई करेंगे। हम क्या करेंगे कि इस ऑप्टो कपलर को हम दोनों को उठा देंगे, एक और दो नंबर लिंक्स को, उसके साथ हम डायरेक्टली बोर्ड के अंदर जो हमारा ऑप्टो कपलर लगा हुआ है इसके एक और दो नंबर पिन पे हम लगा देंगे। तो इसका भी हम प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। तो चलिए किस तरीके से हम इसको इंस्टॉल करेंगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, उसके बाद चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो।
तो गाइस ये जो आप पावर सप्लाई देख रहे होंगे, इस प्रकार के पावर सप्लाई ये DJ light के अंदर लगा होता है और इसके साथ साथ जो लंबे वाला पावर सप्लाई है वो भी लगा होता है। एक्चुअली इसको हम पावर सप्लाई नहीं कहेंगे, इसको हम कहेंगे SMPS, क्योंकि इस SMPS के अंदर बहुत सारे सेक्शन है और ज़्यादातर जो ख़राब होता है प्राइमरी सेक्शन के अंदर ही एक छोटा सा ड्राइवर लगा हुआ है। और इस जगह पे क्या होता है, अगर दूसरी कोई बोर्ड हो तो उसके अंदर छोटा सा एट पिन का आईसी लगा होता है। तो अगर आपके SMPS के अंदर इस तरीके का छोटा फाइव पिन वाला ड्राइवर लगा हो, वोल्टेज रेगुलेटर इसको बोला जाता है, और इसके अलावा अगर डीप पैकेज में एट पिन का आईसी लगा हुआ है, दोनों में से अगर कोई भी लगा है पावर सप्लाई के अंदर, दोनों का जो काम करने का तरीका होता है वो सारे के सारे सेम ही होता है। इसलिए क्या करना होगा, अगर आपका पावर सप्लाई ऑन नहीं हो रहा है, यानी कि वो ओपन मतलब चल नहीं रहा है, तो सबसे पहले आपको वो छोटा सा आईसी को बोर्ड से उखाड़ के फेंक देना होगा। ये मैंने क्योंकि इसका जो लेग्स है वो वो जल गया था, इसलिए मैंने हाथों से ही इसको उखाड़ के फेंक दिया। और अगर आपके बोर्ड के अंदर अच्छे खासा लगा हुआ है तब भी आपको उसको निकाल के फेंकना होगा, नहीं तो आपका जो बोर्ड है वो ठीक नहीं होगा। जैसे कि मैंने इस बोर्ड के अंदर से छोटा वाला आईसी के साथ साथ यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर भी लगा हुआ है, देख सकते हो, एक मॉसफेट के साथ यानी कि ट्रांजिस्टर के साथ साथ जो हीट सिंक है, तो आपको उसको भी उखाड़ के फेंकना होगा। तो आपको ध्यान में रखना होगा, एक सेकेंडरी सेक्शन में होता है और एक प्राइमरी सेक्शन में होता है। जो प्राइमरी सेक्शन यानी कि हॉट सेक्शन होता है, जहाँ पे ज़्यादा वोल्टेज की आ, मतलब ऑपरेशन होता है, वहाँ पे जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है उसको उखाड़ के फेंक देना होगा। तो चलिए मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ। इसका जो सारे के सारे शोल्डर है उसको मैं निकाल के इस ट्रांजिस्टर को मैं बाहर निकालता हूँ और उसके बाद आपको किस तरीके से पाँच चौबीस वाला मॉड्यूल मॉडिफाई करके लगाना है, उसके बाद इस पावर सप्लाई को ठीक करके हमारा जो भी चीज़ के अंदर ये पावर सप्लाई लगा होगा उसको किस तरीके से हम ठीक कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हो कि हमने किस प्रकार से कितने आसान तरीके से हमने उस ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल के फेंक दिया हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब बारी आते हैं असली काम के ऊपर। अब हम बात करेंगे इस पाँच चौबीस मॉड्यूल के ऊपर, किस तरीके से इसको हम मॉडिफाई करेंगे और उसके बाद इस पावर सप्लाई के अंदर हम इसको इंस्टॉल करेंगे। सबसे पहले तो इसका जो दोनों वायर है, यानी कि येलो और पीला वाला, पीला वाला और ग्रीन वाला, येलो और ग्रीन वाला जो दो वायर है, सबसे पहले तो बोर्ड से हम बाहर निकालेंगे और उसके बाद उसके साथ साथ जो इस मॉड्यूल के अंदर एक वन एट सेवन का जो ऑप्टोकपलर लगा हुआ है उसका एक नंबर और दो नंबर जो पिन है वो हम बोर्ड से बाहर निकालेंगे। तो जल्दी से मैं बाहर निकाल लेता हूँ।
हमने दो वायर के साथ साथ ऑप्टोकपलर के जो एक नंबर पिन और दो नंबर पिन था वो भी हमने बाहर निकाल चुका हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो ऑप्टोकपलर के ऊपर एक डॉट दिया हुआ है, वो जो डॉट है वो हो गया हमारा एक नंबर पिन और डॉट के पास वाला जो है वो हो गया हमारा दो नंबर पिन। अब आपको क्या करना है, एक नंबर पिन पे आपको येलो यानी कि पीला वाला वायर को आपको सोल्डर करना होगा, यानी कि लगाना होगा। और उसके बाद जो दो नंबर पिन है वो हमको जो ग्रीन वाला वायर है उसको लगाना होगा। तो चलिए मैं इसको जल्दी से लगा देता हूँ और उसके बाद अगला जो प्रोसेस है वो मैं आपको बताता हूँ। हमारा जो सोल्डरिंग का काम है वो तो कंप्लीट हो चुका है, जहाँ पे जो वायर लगाना था वो हमने लगा दिया हूँ। और अब बारी आते हैं कि हमको इस मॉड्यूल को बोर्ड के अंदर किस तरीके से फिक्स करना है। ये जो प्रोसेस है मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि हमको पहले ही पता है कि इसको मॉडिफाई करके लगाना है। तो ये जो आप मेन कैपेसिटर देख रहे होंगे, इस कैपेसिटर के जो नेगेटिव पॉइंट है जहाँ पे ग्राउंड है वहाँ पे आपको इस मॉड्यूल का ब्लैक वाला वायर को लगाना होगा। जैसे कि आप देख सकते हो मैं लगाने जा रहा हूँ, ये जो ब्लैक वाला वायर को आपको कैपेसिटर के नेगेटिव साइड में लगाना होगा। उसके बाद आपका जो रेड वाला वायर है इसको कहाँ पे लगाना है मैं आपको बता देता हूँ। जहाँ पे ट्रांजिस्टर लगा हुआ था, ट्रांजिस्टर के जो बीच वाला लेग था यानी कि एकदम बीच वाला, वहाँ पे आपको लगाना है। जैसे कि मैं आपको लगा के दिखा रहा हूँ, ये जो बीच वाला आप यहाँ पे देख रहे होंगे, इस बीच वाले लेग्स पे आपको लगाना होगा हमारे इस रेड वाले वायर को। आपको अगला जो काम करना है, हमने जो मॉड्यूल को मॉडिफाई किया हूँ तो उस मॉडिफाई के तहत आपको क्या करना होगा, SMPS के अंदर जो ऑप्टोकपलर लगा हुआ है उसका भी एक नंबर और दो नंबर पिन को बोर्ड से बाहर निकालना होगा, क्योंकि हम एक और दो नंबर का जितना भी वोल्टेज है वो हम मॉड्यूल से बोर्ड को प्रोवाइड कराएंगे। इसके इसलिए बोर्ड के अंदर जो ऑप्टोकपलर लगा हुआ है उसका हमें बोर्ड के अंदर कोई भी ज़रूरत नहीं है, इसलिए हम एक और दो नंबर पिन को बोर्ड से बाहर निकाल देंगे। और उसके बाद एक नंबर और दो नंबर जगह पे हमारे मॉड्यूल की तरफ से जो भी सिग्नल आ रहा है ऑप्टोकपलर के एक नंबर और दो नंबर पॉइंट से, वो हम इस जगह पे लगा देंगे। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमने एक नंबर और दो नंबर पिन को बाहर निकल चुका हूँ और उस जगह पे आप हम लगाने जा रहा हूँ। हमारे जो पीला वाला वायर है हम एक नंबर पिन पे लगा देंगे, जहाँ पे बोर्ड के अंदर जो ऑप्टोकपलर लगा हुआ था उसका जो एक नंबर पिन था वहाँ पे हम लगा देंगे इसको, और दूसरी साइड जो दो नंबर पिन था वहाँ पे हम लगा देंगे ब्लू वाला वायर को। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमने लगा दिया हूँ।
फाइनली दोस्तों हमारा जो मॉड्यूल इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है और मॉडिफिकेशन का जो प्रोसेस है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। और अब आपको क्या करना है, अब बारी आते हैं इस पावर सप्लाई को यानी कि एस एम पी एस को टेस्ट करना कि हमारा ये जो पावर सप्लाई और एस एम पी एस जो है ठीक हुआ है कि नहीं। उससे पहले जो हीट सिंक लगा हुआ था जो हमारे मॉड्यूल के अंदर एस टी आर जो मॉड्यूल है पाँच चौबीस, उसके अंदर भी एक ट्रांजिस्टर होता है, तो उस ट्रांजिस्टर को हमारे को हीट सिंक के साथ अटैच करना है, नहीं तो ये ओवर हीटिंग होके जल्दी ही ख़राब हो जाएंगे। तो चलिए मैं इसको यहाँ पे लगा देता हूँ और उसके बाद मैं इसको टेस्ट करके देखता हूँ कि हमारा जो एस एम पी एस है वो बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं। दोस्तों मैं और एक बात बता देता हूँ कि ये जो हमने प्रोसेस मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताया है ये किसी भी एस एम पी एस के अंदर एप्लीकेबल होगा। सिर्फ अगर वो P F C power supply अगर होगा यानी कि P F C S M P S होगा तो वो मतलब दूसरा प्रोसेस है, लेकिन अगर सिंपल सा प्रोसेस है यानी कि इस प्रकार के कोई भी आपके पास एस एम पी एस है तो ये जो मॉड्यूल है इस मॉड्यूल को लगा के बहुत ही आसानी से रिपेयर कर सकते हो और ये बहुत दिन चलता है, यानी कि ये जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको इसको टेस्टिंग करके दिखाता हूँ। दोस्तों मैं इस एस एम पी एस को जो हमारा DJ light है उसके अंदर इंस्टॉल करने से पहले ही एक बार मैं टेस्ट करना चाहूँगा, क्योंकि मुझे पता चल जाएगा कि ये हमारा एस एम पी एस है ये ठीक हुआ है कि नहीं। तो चलिए मैं इसको सीरीज लाइन दे के यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर जो एल ई डी लगा हुआ है वो ग्लो कर रहा है कि नहीं। जैसे कि गाइस देख सकते हो हमारा जो ये एस एम पी एस है ये सक्सेसफुली रिपेयर हो चुका है और जो कूल जो टेस्टिंग होता है वो हमने मतलब एप्लीकेशन से पहले ही हमने टेस्टिंग करके देख लिया हूँ, ताकि लगाने के बाद हमें फिर भी मतलब आपको दूसरी बार इसको रिपेयर ना करना पड़े। इसलिए हमने क्या किया, इसको हमारे DJ light को अंदर लगाने से पहले ही एक बार टेस्ट कर दिया हूँ। तो चलिए दोस्तों अब मैं इसको DJ light के अंदर इंस्टॉल करके DJ light को चला के देखता हूँ कि हमारा जो, जो भी काम कर रहा है या नहीं। जैसे कि गाइस आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो मॉडिफिकेशन प्रोसेस है सक्सेसफुल हो चुका है। तो इस प्रकार के और भी वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए और उसके साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिएगा। इसमें क्या होगा, क्या मेरा जो वीडियो है बहुत ही जल्द आपको मिल जाएंगे। तो हम फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye. और मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है।